तो सर हमारा टॉपिक और चैप्टर है ईबीआईटी। बेसिकली जो चैप्टर है वो ईबीआईटी है एंड eps analysis के नाम से, लेकिन हम ईबीआईटी की बात करेंगे। अभी तक हमें जो समझ में आ रहा था ना, कह रहा था भैया ऑप्शन नंबर वन लो, ऑप्शन नंबर टू लो। पहले ऑप्शन में एक काम करते हैं, सिर्फ इक्विटी शेयर कैपिटल रख देते हैं, मान लेते हैं पांच लाख का। दूसरे ऑप्शन में ऐसा करते हैं कि इक्विटी शेयर कैपिटल रख देते हैं हम दो लाख का और डिबेंचर रख देते हैं कितने रुपए का, तीन लाख का। और आपको एक ईबीआईटी दे दिया जाता था और उस ईबीआईटी के हिसाब से इन दोनों में से विच प्लान आपका कौन सा प्लान बेस्ट है वो बताना होता था। यही तो सीख रहे थे अभी तक हम। अगर आप रिमाइंड करो तो हमें दो तीन ऑप्शन गिवन होते थे, उस ऑप्शन में से हम सबका क्या करते थे, कैलकुलेशन करके ईपीएस निकालते थे। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोल दिया सवाल में ईबीआईटी आपको दे दिया मैंने, ईबीआईटी सपोज करो मैंने दे दिया दो लाख रुपए। अब मैंने बोला अब इस सवाल को सॉल्व करो, आपके लिए ऑप्शन वन बेस्ट है या ऑप्शन टू। तो आप क्या करते थे यहाँ पे, आप यहाँ पे सिंपली दो प्लान बनाते थे। यहाँ पे मैं अभी पुरानी क्लास याद दिला रहा दिला रहा हूं आपको। आप क्या लिखते थे सर, ईबीआईटी, और ईबीआईटी के हिसाब से दो लाख इधर भी दो लाख इधर भी, माइनस इंटरेस्ट, पहले वाले में इंटरेस्ट होगा नहीं क्योंकि शेयर है, दूसरे वाले में दस परसेंट बता दिया अगर तो तीस हजार हो गया हमारा, माइनस करोगे दो लाख और ये आ जाता एक सत्तर। अगर टैक्स है तो ठीक है, नहीं तो ईबीटी, और मान लो टैक्स अगर फिफ्टी परसेंट है तो यहाँ पे आ जाता एक लाख और यहाँ पे आ जाता आपका सत्तर है ना तो पैंतीस पचास एटी फाइव, और ये बचता एक लाख और ये बचता एटी फाइव, और इसको नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर देते। सपोज करो सौ रुपए का शेयर है तो डिवाइड कर दो किससे, पांच हजार से, और इधर कितने हो जाएंगे आपके दो हजार से। तो यहाँ पे ईपीएस निकल के क्या आ जाता हमारा बीस रुपए, और यहाँ पे एटी फाइव थाउजेंड को डिवाइड करते दो हजार से तो ये आ गया हमारा बयालीस पॉइंट फाइव। तो एक बार दोबारा देख लेते हैं, कहीं मैंने जल्दबाजी में गलत तो नहीं कर दिया। ठीक है, ये आता। अब मैं आपसे पूछता हूं, बताओ कि कौन सा प्लान बेस्ट है। लाइव में भी बच्चे जवाब दे दें कि कौन सा प्लान प्लान जो है आपका बेस्ट है, प्लान नंबर वन या टू? टू बेस्ट है। क्यों सर टू क्यों बेस्ट है? तो बड़ी सिंपल सी बात है कि सर यहाँ पे ईपीएस इसका ज्यादा है, यानी सारा खेल किसका चल रहा है, ईपीएस का। जिसका हायर ईपीएस वो बिजनेस, वो प्लान हमारे लिए प्रपोजल बेस्ट होगा। सभी ने जवाब दे दिया टू टू टू। अब एग्जामिनर क्या बोलेगा भैया, बोलेगा कि आप ना वो प्रॉफिट निकाल के बताओ। अब आपसे ये पूछा जाएगा।
वो प्रॉफिट निकाल के बताओ जहां पे चाहे आप ये प्लान ले लो चाहे ये प्लान ले लो, दोनों पे ईपीएस इक्वल हो। एक पॉइंट होता है जैसे ब्रेक इवन पॉइंट होता है ना, तो एक इनडिफरेंस पॉइंट बताओ। जैसे अगर मैं ग्राफिकल फॉर्म में बात करूं तो एक ऐसा इनडिफरेंस पॉइंट बताओ। इनडिफरेंस पॉइंट का मतलब वो पॉइंट बता दो मुझे जहां पे हमारा ईबीआईटी और हमारा ईपीएस दोनों एक दूसरे को काटता हूं। मान लेते हैं ईपीएस पांच रुपए यहां आ गया, ईबीआईटी मान लेते हैं पांच हजार यहां आ गया। यानी जहां पे ईपीएस और ईबीआईटी कोई भी आपका प्लान हो, प्लान वन हो, टू हो, थ्री हो, लोन हो, डिबेंचर हो, प्रेफरेंस कुछ भी हो, लेकिन ईपीएस आपका सेम आना चाहिए। ऐसा प्लान बताओ। तो मैं सीधा बुक का ही क्वेश्चन ले लेता हूं, क्योंकि फिर मैं अपने एग्जांपल लूंगा फिर बुक के लूंगा तो उसमें थोड़ा सा टाइम खिंच जाएगा आपका, ठीक है। तो सबसे पहले हम सीखने क्या वाले हैं वो बात समझिए। हम समझने वाले हैं indifference point. Sir indifference point क्या होता है? इनडिफरेंस पॉइंट या इनडिफरेंस लेवल वो लेवल होता है जहां पे एक ईबीआईटी निकलता है और आपका प्रपोजल प्लान वन हो, टू हो, कोई भी हो, ईपीएस इक्वल ही आएगा। हम वेरीफाई करके भी चेक करेंगे। समझ में आया क्या सीख रहे हैं हम? तो हम सीख रहे हैं इनडिफरेंस पॉइंट और ये हमें निकालना पड़ेगा। यानी अब हमारा आंसर क्या रहेगा? ईबीआईटी फाइंड करना। वो लेवल का क्या फाइंड करना? ईबीआईटी। सेम आने से क्या होगा? ईपीएस सेम आने से कुछ नहीं होगा। अगर हमारी अर्निंग वो आ जाती है और मैं आपको बोलता हूं प्लान वन में जाओगे बी में जाओगे, तो आप बोलोगे, जवाब दोगे किसी में चले जाओ, कोई फर्क ही नहीं पड़ना। आप बोलते हो कंपनी प्लान नंबर टू अच्छा है, कैसे अच्छा है भाई, ईपीएस तो नहीं है उतना, और कंपनी नंबर वन, तो आपको कोई डिसीजन लेने में दिक्कत ही नहीं भाई, ये कर ले ये कर ले, बात एक है। तो बस ये बताना चाहता है एग्जामिनर। तो चलिए एक सवाल आपके सामने है और देखिए सबसे लास्ट में जो पॉइंट बोला हुआ है that is indifference level of EBIT या इनडिफरेंस पॉइंट भी बोल दिया जाता है। इस वर्ड को आप ध्यान रखिएगा। और आपके एग्जाम में जो हम आज करने वाले हैं क्वेश्चन, मान के चलिए ज्यादा से ज्यादा प्रोबेबिलिटी अगर मैं बात करूं तो 90% प्रोबेबिलिटी है कि आपके एग्जाम में अगर इस चैप्टर से कुछ पूछा जाएगा तो इनडिफरेंस पॉइंट आने के चांसेस सबसे ज्यादा होता है। ईपीएस भी ऑल्दो है, लेकिन परसेंटेज वाइज मुझे लगता है कि इस बार ये चीजें ज्यादा पूछी जाएगी, तो इसलिए इसको भी समझ लेंगे। और ये बहुत आसान है। क्या कहता है क्वेश्चन में, एक फर्म है कंसिडरिंग ऑल्टरनेटिव प्रपोजल फाइनेंस, उसको कितने प्लान के हिसाब से कितने रुपए चाहिए? 40 लाख। और दो प्लान है, बोलता है भैया एक काम करते हैं ना, 15% लोन ले लेते हैं हम 2 लाख का और 2000 इक्विटी इशू कर देते हैं 100 रुपए का। तो टोटल देखो 4 लाख है, 40 मैंने बोल दिया शायद 4 लाख है, तो यहाँ पे 2 लाख रुपए किस फॉर्मेट में आ गए लोन में, और दो हजार, दो लाख रुपए किस फॉर्मेट में आ गया इक्विटी में।
अगर मैं प्लान नंबर वन की बात करूँ तो आपको जो दिखाया जा रहा है वहाँ पे इक्विटी शेयर बताया जा रहा है आपको, और वो बताया जा रहा है दो लाख रुपए, और आपको पंद्रह परसेंट क्या बताया जा रहा है सर, पंद्रह परसेंट लोन बताया जा रहा है, दैट इज वो भी कितने का है, दो लाख। और दूसरा प्रपोजल क्या कहता है, कहता है भैया तुम कुछ मत करो, सिर्फ चार लाख का इक्विटी कर दो। तो दूसरे प्रपोजल में बोला गया कि आप चार हजार इक्विटी शेयर और एक कितने का है सर, सौ रुपए का, यानी आप चार लाख का सीधा सीधा इक्विटी आप इशू कर दो। दो प्लान आपको पता चल गया। अब क्वेश्चन में कहता है गिवन टैक्स रेट थर्टी परसेंट, ठीक है सर, अज्यूम ईबीआईटी सत्तर हजार, अज्यूम करना है कि आपका ईबीआईटी कितना है सत्तर हजार एंड अस्सी हजार। एक आपका ईबीआईटी सत्तर हजार हो तो जवाब दो, एक बार ईबीआईटी अस्सी हजार हो तो जवाब दो, और विच ऑल्टरनेटिव इज बेटर, कौन सा ऑल्टरनेटिव बेटर है, पहले तो यहाँ तक समझ लो आप, यानी अभी दो ईबीआईटी से करना है। And also compute the indifference level of EBIT, और एक ईबीआईटी आप बताओ जहाँ पे ईबीआईटी इंडिफरेंस लेवल का हो। तो पहले तो इंडिफरेंस वाला हम अभी करेंगे, पहले जो बेसिक बेसिक वाला है सत्तर और अस्सी वाला कर लेते हैं, या मैं चलो कर लेते हैं, वो तो एक बार में ही हो जाएगा। तो पहले मैं सिंपल क्वेश्चन कर लेता हूं सत्तर और अस्सी वाला। इंडिफरेंस वाले के लिए तो मुझे पूरा पेज चाहिए होगा समझाने के लिए, तो वो मैं नेक्स्ट पेज पे करूंगा। दो प्लान हो गया। अब दो प्लान होने के साथ साथ और दो प्लान है हमारे पास। सर क्या कह रहे हो, ये दो प्लान के साथ दो प्लान कैसे? देखिए यहाँ पे आपका प्रॉफिट ले लो सत्तर हजार, तो यहाँ पे प्लान वन है टू दोनों कंपेयर करोगे, और यहाँ पे प्रॉफिट कितना ले लो आप अस्सी हजार, यहाँ पे भी वन और टू को कंपैरिजन करोगे तो हो गए चार। क्वेश्चन में क्या कहता है, अज्यूम ईबीआईटी सेवेंटी थाउजेंड एंड एटी थाउजेंड, ये नहीं बोला कि सेवेंटी थाउजेंड इसके लिए एटी थाउजेंड, तब तो कोई मतलब कंपैरिजन हो ही नहीं सकता। तो बोला ऐसा प्रॉफिट है तो बताओ। तो सिंपल सी बात है, अब ले लेते हैं ईबीआईटी। सर ईबीआईटी पहले वाले केस में कितना ले लिया, और यहाँ भी, और यहाँ पे, और यहाँ पे। अभी इंडिफरेंस पॉइंट के बारे में कुछ नहीं बात कर रहे, जो पिछली क्लास था उसी क्लास को हम आगे लेके चल रहे हैं कंटिन्यू, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं सर। माइनस कर क्या कर दें हम, इंटरेस्ट। अब पहले प्लान के हिसाब से भैया पंद्रह परसेंट दो लाख का लोन है तो इंटरेस्ट कितना बनेगा, और दूसरे में है ही नहीं तो नहीं बनेगा, तो यहाँ भी क्या बनेगा तीस हजार, और इसमें है ही नहीं तो नहीं बनेगा। मैं एक ही बार में सारा निपटाना चाह रहा हूं, इसलिए थोड़ा सा आपको लग सकता है। ये बन जाएगा हमारा कितने चालीस, और ये कितना रहेगा सत्तर, ये कितने हो जाएंगे पच्चीस, ये कितने हो जाएंगे अस्सी। अब माइनस क्या कर दो sir, tax. Sir tax rate कितना है तीस परसेंट है, तो बारह हजार और इक्कीस हजार, पंद्रह हजार और चौबीस हजार।
फटाफट माइनस करके आप निकाल दो ई एटी। सर ई एटी क्या आएगा? बारह माइनस कर दोगे तो कितने आएँगे? अट्ठाईस। इक्कीस माइनस कर दोगे तो कितने आ जाएँगे? फोर्टी नाइन। पंद्रह माइनस करोगे तो थर्टी फाइव। चौबीस माइनस करोगे तो कितने आ जाएँगे? छप्पन। अब डिवाइड किससे कर दो sir? Number of share. Plan तो बेस्ट वही है जिसका ईपीएस सबसे हाईएस्ट है। पहले वाले केस में इक्विटी दो लाख है और ईच कितने का है? सौ रुपए का, तो इतने में कितने हो गए? दो हजार। और दूसरे वाले में इसमें दो हजार, इसमें चार हजार। निकाल दो ईपीएस फटाफट से। ईपीएस देखते हैं किसी का आंसर आया ईपीएस का नहीं आया। सर ईबीआईटी और ईपीएस की फुल फॉर्म क्या है? शायद आंसर मिल गया। Earning per share, EBIT earning before interest and tax, EPS. Okay, जिनकी फर्स्ट क्लास है ना, सिंपल सा है, उनको पहले की क्लासेस थोड़ी देखनी पड़ेगी क्योंकि हम सेकंड क्लास चल रही है इसकी, तो समझ में ना आए शायद ये। बच्चों ने बता दिया चौदह बारह, पहले का क्या है? चौदह बारह पॉइंट पच्चीस और पच्चीस पॉइंट एक। भाई जो लिखा हुआ है मैं लिखते जा रहा हूं, आप भी वेरीफाई करते जाइए। बताइए इसका कितना है? चौदह, ये सत्रह पॉइंट पांच और ये फोर्टीन, शायद मैंने गलत देख लिया। हाँ बिल्कुल सही, सत्रह पॉइंट पांच पच्चीस, मैंने गलत देख लिया था, वो पॉइंट पच्चीस को मैंने उसको आगे देख लिया। ठीक है, पहला क्वेश्चन डन हो गया, इंडिफरेंस पॉइंट। अभी तक के क्वेश्चन में जितना भी करा है तो आप में से किसी बच्चे को, नए बच्चे की बात नहीं कर रहा, नए बच्चों को तो डाउट होगा ही होगा, जो फर्स्ट क्लास ले चुके हैं अभी तक में कोई डाउट है तो बताइए। ये क्लास के अंदर हमने कुछ भी एक्स्ट्रा पार्ट नहीं किया, ये पिछली क्लास का ही पार्ट है पूरा। किसी को कोई डाउट है अभी तक में? फिर इंडिफरेंस पॉइंट पे चले हम। Mansi no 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 no, सभी बच्चों का कहना है सर अभी तक कोई डाउट नहीं है। अगले पॉइंट पे चलें, अब आते हैं इंडिफरेंस पॉइंट पे। ठीक है सर, इंडिफरेंस पॉइंट पे आ जाते हैं। सर इंडिफरेंस पॉइंट क्या कह रहा है कि जहां पे आपका ईपीएस क्या आ जाए, इक्वल आ जाए, तो हमें दो इक्वेशन को एक साथ रखना पड़ेगा। क्या रखना पड़ेगा? अब दो चीजें हो सकती है, अगर आपका ओनली इक्विटी होगा या फिर क्या हो सकता है, equity and debt, preference share कह लो, कुछ भी कह लो, इक्विटी एंड डेप्ट, तो दो चीजें हैं। अब बताओ, सिंपल सी बात मुझे बताओ कि जब इक्विटी होता है ओनली तो आप ईपीएस कैसे निकालते हो? तो ऐसे सिचुएशन में ध्यान से देखे यार, सिर्फ इक्विटी था ना, तो ईपीएस क्या निकाला, सत्तर में से मैंने सिंपल सा सिर्फ टैक्स का ही माइनस किया, ये इधर है, इधर है सिर्फ इक्विटी, ठीक है, सत्तर में से सिर्फ क्या माइनस किया, टैक्स, और फिर नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दिया, यही तो क्या है। ध्यान से देखो, इसी फॉर्मूले को यहाँ रख देते हैं। यानी आपने बोला सर आपने क्या किया है, ईबीआईटी, डबल आई आ गए, ईबीआईटी, और आपने करा वन माइनस में टैक्स और इसको डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ शेयर्स, और नंबर ऑफ शेयर्स को मैं एन से डिनोट कर रहा हूँ सिंपल समझाने के लिए, एन मतलब न्यू नंबर ऑफ शेयर्स या नंबर ऑफ शेयर्स कह लो आप, ठीक है। और सर जब आपका डेट था तो क्या फॉर्मूला बना, सर डेट के केस में आपने क्या किया, पहले इंटरेस्ट माइनस किया, फिर टैक्स माइनस किया और फिर डिवाइड किया। इसका मतलब कुछ ऐसा करा है हमने, ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट और माइ और वन माइनस में टी, ये कुछ किया है और इसके डिवाइड बाई क्या कर दिया है, आपने जो पहले करा है ना वो एक टेबल के फॉर्मेट में किया है, और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ एक फॉर्मूले के फॉर्मेट में कर रहा हूँ, है वही। और सर अगर पीडी आ जाए, प्रेफरेंस डिविडेंड आ जाए तो क्या करोगे, यानी तीनों चीजें आ सकती है ना, इक्विटी प्लस डिबेंचर प्लस में प्रेफरेंस शेयर, ये तीनों आ जाए तो क्या फॉर्मूला बनेगा, फिर ईबीआईटी, फिर माइनस इंटरेस्ट करोगे पहले, याद करो, और फिर इसमें से वन माइनस टी करोगे और फिर माइनस क्या करोगे, प्रेफरेंस डिविडेंड, अब बचेगा एन। ये देखो तीनों फॉर्मूले रख दिए मैंने। ये तीनों फॉर्मूले अगर आपको मैं बात कहूँ ना तो ये नए नहीं है आपके, ये तीनों बातें जो हैं पहले लिखा हुआ है, हमने करा हुआ है, लेकिन हमने जो करा था ना वो हमने एक स्टेटमेंट के फॉर्मेट में किया था, उस स्टेटमेंट को यहाँ कर दिया। अगर आपको मैं याद दिलाऊं तो क्या था, सबसे पहले ईबीआईटी, उसमें माइनस क्या करते हो, इंटरेस्ट, आपका क्या आता था ईबीटी, फिर माइनस क्या करते थे टैक्स, फिर क्या आता था ईएटी, फिर माइनस क्या करते थे पीडी, और फिर जो माइनस करके आता था वो इक्विटी शेयर से डिवाइड हो जाता था। अब देखो पहले वाला मैंने सिंपल, अगर इंटरेस्ट है ही नहीं भाई तो मैं आई माइनस क्यों करूं यहाँ पे, क्योंकि मैंने क्या बोला ओनली, तो इंटरेस्ट होगा ही नहीं, तो आई माइनस ही नहीं होगा। और यहाँ क्या बोला इक्विटी और डेट, तो इसलिए पहले आई माइनस कर दिया, फिर टैक्स माइनस किया, और मैंने बोला तीनों है तो पहले इंटरेस्ट माइनस किया डेट, उसके बाद जो प्रॉफिट बचा है, ये जो ये जो पॉइंट बता रहा है ना यहाँ से यहाँ तक, आप देखो यहाँ से यहाँ तक, तो दैट इज ई ए टी।
Earning EBIT minus interest, फिर माइनस टैक्स, तो ईएटी बचा। अब इसके बाद क्या माइनस करते हैं, पीडी, तो लास्ट में मैंने पीडी माइनस कर दिया। समझ में आई बात आपको? तो ये फॉर्मूला आपके लिए न्यू नहीं है, बस मुझे समझाना था कि हम करते आए हैं। चलिए सर, फिर इंडिफरेंस पॉइंट क्या होगा? आपके पास जो दो ऑप्शन होगा, इन दोनों ऑप्शन को इक्वल में रख दीजिए, क्योंकि दोनों का मतलब एक ही है। आपको हर एक बात पता होगा, इंटरेस्ट पता होगा, टैक्स पता होगा, नंबर पता होगा, बस ईबीआईटी नहीं पता होगा। तो यानी इंडिफरेंस पॉइंट निकालोगे तो तीन का नहीं निकाल सकते एक साथ, आप जब भी निकालोगे तो किसका निकालोगे, दो का ही निकाल सकते हो किसी का। जैसे अगर मैं यहाँ पे बोलूं तो इन दोनों के बीच में निकाल सकते हो, या फिर इसके और इसके बीच में निकाल सकते हो, या फिर इसके और इसके बीच में निकाल सकते हो। तो इंडिफरेंस पॉइंट हमेशा दो सिचुएशन के बीच में ईबीआईटी निकाला जाएगा। ठीक है, हमारे वाले सवाल में उसी को मैं करता हूं कंटिन्यू में। हमारे पास <clears throat> ऑप्शन नंबर वन था और ऑप्शन नंबर वन में डिबेंचर था हमारा, और डिबेंचर नहीं था, डेट था ना। कितना डेट था हमारा, दो लाख का। पिछला क्वेश्चन मुझे तो याद है, आप भी देख लो एक बार। और हमारा इक्विटी कितने थे, वो भी दो लाख थे। और नंबर की बात करें यहाँ पे कितने थे, दो हजार। नंबर ऑप्शन टू आ गए थे। ऑप्शन नंबर टू में क्या था, ओनली इक्विटी था। और इक्विटी कितने थे, चार लाख। नंबर की बात करें तो चार हजार। और टैक्स रेट क्या था, दोनों क्वेश्चन के लिए सेम ही था, दैट इज तीस परसेंट। ये पिछला क्वेश्चन है जो कि पीछे वाले पेज पे गिवन था, उसको मैंने नोट कर दिया, बस ये देख लो आपके सामने क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब इसका इंडिफरेंस पॉइंट निकालना है तो हमें प्रॉफिट नहीं लेना, प्रॉफिट तो हमें निकालना ही है ना ईबीआईटी। पिछले वाले में ईबीआईटी भी दे रखा था तो ईबीआईटी तो आप कंसीडर नहीं करेंगे। अब बहुत सिंपल सी बात है, हम यहाँ पे कंसीडर कर लेते हैं। क्या करेंगे सर कंसीडर, अब आ जाएगा हमारा फॉर्मूले रख लेते हैं, पहले फॉर्मूला लिख लेता हूँ। ईबीआईटी IT माइनस में क्या करना है, इसमें इसमें पहले वाले फॉर्मेट में पहले लोन वाला ऑप्शन है ना, तो माइनस इंटरेस्ट कर देते हैं, कोई भी कहीं रखो फर्क नहीं पड़ता, और वन माइनस में टी कर देते हैं, और डिवाइड बाय क्या कर देते हैं एन, और इसके इक्विवेलेंट में क्या रख देते हैं, क्योंकि हमें दोनों लेवल में ऐसा प्रॉफिट निकालना है कॉमन करके जो कि दोनों में एन से डिवाइड करने के बाद ईपीएस सेम आए। यहां पे देखा जाए तो क्या होता है हमारा सर, यहां पे आ जाएगा ईबीआईटी माइनस में, माइनस तो इंटरेस्ट है ही नहीं, तो सीधा क्या कर दें one minus divided by N. क्या सर ऐसा भी हो सकता है कि दो प्लान हो और दोनों में लोन हो? हो सकता है, लेकिन फिर हम वहां पे भी क्या करेंगे, वन माइनस इंटरेस्ट के बाद वन माइनस टी करेंगे। अब पहले वाले पॉइंट में ईबीआईटी को ईबीआईटी रहने देते हैं, माइनस इंटरेस्ट आपको पता है दो लाख के ऊपर कितने परसेंट था, आई थिंक दस परसेंट, नहीं यहां कहां से आएगा, पंद्रह परसेंट है, तो तीस हजार।
वन माइनस टैक्स करेंगे तो तीस परसेंट है तो ये ज़ीरो पॉइंट सेवन हो जाएगा। चलो मैं पहला तो कर ही दूँ। वन माइनस में ज़ीरो पॉइंट थ्री, इसको डिवाइड किससे करेंगे? एन। पहले केस के अंदर एन कितना बन रहा था हमारा? दो हज़ार। अब इधर आ जाते हैं। सर ईबीआईटी कितना है? ईबीआईटी तो पता ही नहीं है ना। One minus tax, one minus zero point three और डिवाइडेड बाय एन इस वाले केस में चार हज़ार बन रहे थे। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करना है तो हमारे पास मिसिंग क्या है? ओनली ईबीआईटी। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करके देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है। तो सबसे पहले हम इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट सेवन आ जाएगा ये, और इसको करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ थोड़ा सा स्पेस कम होने की वजह से पॉइंट सेवन ईबीआईटी हो जाएगा और माइनस में ये इक्कीस, देखो मैंने डायरेक्ट करा है इसको, पहले ही मैंने यहीं पे मन में ही काउंट कर लिया कि भैया सेवन पॉइंट सेवन आएगा, point seven into thirty thousand इक्कीस हजार, point seven into EBIT तो पॉइंट सेवन ईबीआईटी। इसके बाद क्या है हमारा सर, इसको करेंगे point seven EBIT divided by, अब मल्टीप्लाई करो क्रॉस, तो भैया इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट सेवन इंटू चार कितने हो जाएँगे, अट्ठाईस हजार, अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ, या इसको ऐसे भी कर सकते हैं। देखो इस स्टेज पे मैं चलो पूरा कर रहा हूँ, नहीं तो जीरो से जीरो काट सकते हैं हम चाहे तो। और जिनको मैथमेटिक्स जिनके पास नहीं था, अब तो पढ़ ही रहे होंगे बच्चे, मैं डायरेक्ट पूरा पूरा कर रहा हूँ, बाकी आप इससे शॉर्ट में निकालना चाहते हो निकाल लेना। अट्ठाईस सौ, अब इससे मल्टीप्लाई करेंगे इक्कीस हजार और चार हजार, बताओ कितने आ रहे हैं। अरे वो तो मुझे भी पता है, यही तो मैंने बोला, बहुत बच्चों को तो पता ही नहीं है ना, तो मैं इसके लिए पूरा पूरा कर रहा हूँ, बिल्कुल एकदम सिंपल सिंपल स्टेप। तो दो चार छह जीरो, मैं बिल्कुल स्टेप जिसको काटना है भैया काट लेना। वो सात से इंटू करोगे दो हजार से तो चौदह, करेक्ट। चलिए अब इस स्टेप को सॉल्व करते हैं तो चौदह सौ इधर अट्ठाईस सौ में से माइनस हो जाएगा तो कितने बचेंगे, चौदह सौ ईबीआईटी, और ये इधर जाके प्लस हो जाएगा, दैट इज एट फोर पाँच छह जीरो। अब ईबीआईटी निकल के आएगा कुछ, आठ चार एक दो तीन चार पाँच छह जीरो डिवाइडेड बाय लो जी साठ हजार आ गया। तो सर साठ हजार वो प्रॉफिट है जहाँ पे ना है, साठ हजार वो प्रॉफिट है जहाँ पे ना तो आपका ना मेरा कोई भी ऑप्शन चूज कर लो वही रहेगा। एक बार वेरीफाई भी कर लेते हैं आंसर को, साठ हजार प्रॉफिट पे, ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? साठ हजार प्रॉफिट पे यहाँ वेरीफाई कर लें इसको, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ये तो समझ में ही आ गया। चलिए यहाँ वेरीफाई कर लेते हैं ताकि आपको इजी रहेगा कंपेयर करने में। क्वेश्चन में बोला नहीं है वेरीफाई करने को, बस जो मैंने वर्डिक बोला है वो वर्डिक मैच होना चाहिए, बस ये कहानी है यहाँ पे। सर ईबीआईटी क्या लोगे बताओ, वन और टू। ईबीआईटी क्या लोगे बताओ, साठ हजार लेंगे अब हम, माइनस इंटरेस्ट कर दें तो इंटरेस्ट कौन से केस में कितना है, पहले केस में और दूसरे केस में जीरो, तो बचे माइनस क्या कर देंगे सर टैक्स, तो टैक्स कितने थर्टी परसेंट, तो नौ हजार और थर्टी परसेंट अठारह, माइनस करोगे तो बचेगा कितना इक्कीस हजार, और माइनस करोगे तो कितना बचेगा बयालीस हजार। अब नंबर ऑफ शेयर ये आ गया ईएटी, मैं कुछ वर्ड नहीं लिख रहा था, मैं लिख लो, ये लो ईएटी आ गया। ईएटी में से क्या करो, नंबर ऑफ शेयर्स लिख लो, पहले केस में कितना है और इसमें, अब बताओ ईपीएस क्या आया, दो हजार से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, उन्नीस हजार आ गया। दोनों चेक करो सेम आ रहा है, ठीक है। तो क्या हम सीख रहे थे इस टॉपिक में बेसिकली कि भैया इनडिफरेंस पॉइंट का मतलब वो लेवल प्रॉफिट है जिसके ऊपर ना तो प्रॉफिट मतलब कि यहाँ पे ईपीएस दोनों में सेम होगा, और एग्जामिनर यही पूछेगा आपको, कोई प्रूफ नहीं करना यहाँ पे। ये मैंने प्रूफ करके दिखा दिया, आपने बिल्कुल भी प्रूफ नहीं करना, आपने तो ये बताना है ईबीआईटी ये होना चाहिए। क्लियर है यहाँ तक? आगे चलें, एक और क्वेश्चन देखें ईबीआईटी का। तो मेरा मानना है कहीं ना कहीं तो जो ईपीएस से आसान इंडिफरेंस पॉइंट है, क्योंकि इंडिफरेंस पॉइंट में तो बस डेटा रखना है, फॉर्मूला लगा के आंसर निकालना है, और ईपीएस वाले में तो आपको पूरा टेबल बनाना है। कंपेयर है दोनों बहुत ही आसान, लेकिन कंपेयर करें तो ये ज्यादा इजी है।